Karan Veer की इस हरकत से Shilpa और विवियन और Avinash में बहस छिड़ चुकी है। Shilpa का कहना यह है कि कभी भी उसने किसी को भी खाना देने से इनकार नहीं किया। तो Avinash ने ये बात बोला कि आखिरकार फिर वो ऐसा कर क्यों रहा है, वो जानबूझ के ही ये चीज़ कर रहा है ना, कंटेंट करने के लिए, कंटेंट देने के लिए ही ये सब चीज़ें कर रहा है। तो Shilpa ये मानने के लिए तैयार नहीं है। Shilpa का कहना ये है कि ये सत्रह पार्ट्स करने चाहते हैं दाल के, और पर सत्रह लोग नहीं है, सोलह लोग हैं। मैंने उनको बोल दिया है कि भाई सत्रह नहीं सोलह ही कर लो, मेरे को नहीं चाहिए। तो विवियन ने भी बोला कि आपको क्या प्रॉब्लम है, बोली मेरे को ये चीज़ अच्छी नहीं लगती है, ये मेंटालिटी सही नहीं है। तो विवियन का कहना ये है कि भाई अब हम लोग कर ही क्या सकते हैं। तो वहां पर उसका कहना ये है कि भाई वो चावल देने के लिए तैयार है और उसने बोल दिया है कि चावल मेरे हिस्से में है, इवन उसने तो खाना तक नहीं खाया है करण ने, और वो चावल देने के लिए तैयार है और उसने दे भी दिया है और टाइम गॉड का और उसकी जो है वो बात हो चुकी है। बस वो एक बात बोल रहा है कि कोई वेस्ट ना करे खाना, उससे ज़्यादा वो कुछ नहीं बोल रहा है, क्योंकि अगर बराबर डिवाइड होता है खाना तो बराबर डिवाइडेशन में जो है कुछ लोगों को ज़्यादा चाहिए होता है, कुछ लोगों को कम चाहिए होता है। जिन लोगों को कम चाहिए होता है उनके हिस्से में जो है बच जाता है खाना और वो लोग रख देते हैं, जो कि वेस्ट होता है और यह बाद में भी खाला, खा, खाया जाता है। और उसने भी काफ़ी सारे टाइम का खाना जो है वो खा के देखा है, निकाल के जो है वो खाया है। एक इंसान को बार बार बोला जाए कि भाई हाँ तू खाना खा जाता है, खाना खा जाता है, और जब उसके हिस्से में अभी आया है तो वो सब लोगों का खाना नहीं रोक रहा है। तो अभी Avinash का कहना ये है कि खाना नहीं रोक रहा है तो फिर उसको टाइम गॉड को पूरा खाना सौंप देना चाहिए। तो इसका कहना ये है कि सौंप देना चाहिए, भाई हमने गेम खेली थी, एक टास्क था, उस टास्क के अकॉर्डिंगली अंडर में है, पर वो कोई खाना लेने से इनकार नहीं कर रहा है। पर फिर भी जो है Avinash का कहना ये है कि वो जानबूझ के ये चीज़ें कर रहा है, यानी कि भाई सही बात है, Karan Veer जो है वो जानबूझ के तो ये चीज़ें कर रहा है कि महान बनने की कोशिश कर रहा है। पर लॉजिक अगर देखें तो एकदम सही है, पॉइंट जो है वो सही उठाया है कि एकदम बराबर सोलह लोगों में अगर बट रहा है खाना तो किसी को भूख कम होती है, लड़कियां कम खाती हैं, Shilpa जैसे नहीं खाती ज़्यादा, ईडन ज़्यादा नहीं खाती है, कम खाती है, इतने इतने से राइस है उसमें आधा खाती है, तो राइस जो है वेस्ट हो जाते हैं। और जो आदमी को मिल रहा है उसकी भूख इससे कहीं ज़्यादा है, तो उसको बराबर नहीं मिल रहा। लॉजिक तो सही है, पर जानबूझ के जो है यहाँ पर, अ, Karan Veer इस चीज़ को उठा के महान बनने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि उसके हाथ में राइस आ चुके हैं और वो काफ़ी ज़्यादा, अ, काफ़ी ज़्यादा जो है नेगोशिएट तो कर रहा है, पर अपने एटीट्यूड को दिखा के कि मेरे पास आओ, ये करो, वो करो, बहुत ही मतलब कि देखिए किसी को देने, देने का जो है एक तरीका अलग होता है, बॉडी लैंग्वेज अलग होती है, बट उसकी जो बॉडी लैंग्वेज है ना वो नीचा दिखाने की है। जो ये बॉडी लैंग्वेज का जो किस्सा है ना वो इन लोगों को पसंद नहीं आ रहा है, और बाकी सब चीज़ें ठीक है, पर बॉडी लैंग्वेज जिस तरीके से यूज़ कर रहा है वो सही नहीं है। क्या है आप लोगों का कहना? इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।